हेलो दियर स्टुडेंट्स विल्कम बाक टू आप चैनल साइंस फॉर्दर करते हैं कार्बन अनिट्स कंपाउंज वाला मारा चाप्टर जो की सबसे इजी एक्स्प्लिनेशन के साथ और बहुत अच्छे नोट्स के साथ मैं आपको समझा रहा हूँ फुल एंसे आपको बता जाते हैं लेकिन अब जो यह पार्ट हम करने वाले इससे कहें कि आल्मोस्त सारा चाप्टर आपका खतम कर दूंगा मैं ठीक है तो यह स्टार्टिंग विदर केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ कार्बन कंपाउंट्स कार्बन कंपाउंट्स बोले तो हाइड्रो कार्बन इसके हैं जैसे हैंलो गृप्स लग जाते हैं इसकी हैं अग्स תब्सक्धार अगमिख्छाय लग जाते हैं तो आपके फंक्शंटल गृप्स आ जाते हैं तो वो सब हम परने वाले हैं इससे क्या है कि सारा chapter almost खतम हो जाएगा बस आयूपक वाला मैं last में cover करूँगा तो चलिए शुरू करते हैं पहले combustion से अब combustion क्या होता है again किसी भी compound को जब तुम oxygen के साथ react करवाते हो इस process को combustion कहते हैं साफ सीधी बात combustion का हिंदी में हम बोलते हैं जलाना अब जलता तो कोई भी substance oxygen की presence में है right that is why we say कि oxygen से react करवाने को कहते है combustion यार यह reaction आपने बच्पन से पढ़ाया है C plus O2 gives CO2 that is carbon को जब oxygen के साथ react करवाते है तब क्या बनता है CO2 CO2 gas liberate होती है और साथ में heat और light तो आती ही आती है ठीक है similarly यहाँ पे है CH4 this is called methane methane को जब आप oxygen के साथ react करवाते हो तो आपको क्या बनता है CO2 बनता है H2O यानि water आता है और साथ में heat and light आती ही आती है similarly आप जब ethanol, ethanol को जब आप ethanol की combustion करते हो यानि oxygen के साथ react करवाते हो तो क्या products बनते है CO2 बनता है H2O बनता है और साथ में heat and light भी liberate होती है अब इसके under हमें एक काफी important चीज़ पढ़ना है कि saturated and unsaturated hydrocarbons में हम differentiate कैसे कर सकते हैं अब आप बोलोगे कि sir saturated में सारे single bonds होते हैं unsaturated में double or triple bond होते हैं हाँ यह है but this is chemically no लेकिन अगर हमें physically पता लगाना है obviously chemical यह तो microscope खोल के तो कोई बैठे नहीं है तो अब हमें अगर physically पता लगाने कि अच्छा यह वाला hydrocarbon saturated है यह unsaturated है तो कैसे करेंगे हमारे पास एक test होता है जिसका नाम है flame test flame test का मतलब है जब इन compounds का combustion करो तो कौन सी color की flame निकलती है जिस भी जैसे कि अब saturated compounds है ठीक है उनका जब flame test होता है यानि उने combustion अंडरो को करते है जब वो तो कौन सी flame आती है blue clean blue flame is produced okay और unsaturated hydrocarbons एक yellow sooty flame देते हैं तो आपको अच्छे तरीके से पताओना चाहिए saturated saturated मतलब pure pure मतलब clean blue flame and unsaturated मतलब yellow sooty flame sooty का मतलब क्या है smoke के particles बात समझ में आई अब इसमें भी exceptions है आपको पता है कि अब जैसे कि saturated hydrocarbons clean blue flame तब ही देते हैं जब abundant यानि काफी जादा oxygen rich supply होनी चाहिए मतलब oxygen भर-भर के हो तब यह देते हैं क्योंकि अगर limited supply of oxygen होती है तब saturated hydrocarbons भी yellow sooty flame देने लग जाते हैं क्या बात समझ में आई तो यह flame test बहुत important है board's point of view से आगे बढ़ते हैं यह काफी अच्छा application है इसको समझने का flame test को कि जैसे हम kitchen वगेरा में stove यूज करते हैं कि अच्छी खासी presence में fuel burn हो तभी एक clean blue flame आएगी लेकिन अगर वो inlets block हो जाते हैं तब क्या होगा yellow sooty flame आपको काली-काली types होगा और इसी वजह से जो आपके जो भी आपने बरतन वगेरा रखा है stove की उपर वो नीचे से उसकी surface काली हो जाएगी it will get blackened up तो यही reason है कि जो in fuel waste होगा fuel waste क्योंकि वह बर्न ही नहीं हो रहा वो limited supply of oxygen में बर्न हो रहा है इसकी विजह से क्या हो रहा है yellow sooty flame आ रही हो इसकी विजह से cooking vessels के नीचे ब्लैक-ब्लैक जम रहा है बात समझ में रही इसलिए air holes को clean करना बहुत ज़रूरी है time to time okay next reaction पर आते हैं oxidation oxidation के अंदर आपक oxidation क्या होता है oxidation मतला नाम से पता लग रहा है oxidize करना oxygen का addition करना compound में add करना oxygen को ठीक है तो अब यह ethanol किसमें convert हो जाएगा ethanoic acid में तो बात समझ में आ रहे है ethanol को ethanoic acid में कैसे convert किया जा सकते है बहुत important question है यह votes का the answer is by using alkaline potassium permanganate or you can say acidified potassium dichromate अगर आप basic alkaline मतलब basic basic medium का कुछ लेना चाहते हो as a reagent तो आपको लेना चाहिए Kmno4 Kmno4 किसका formula है potassium permanganate का okay लेकिन अगर आप acidic medium लेना चाहते हो तो आपको लेना चाहिए potassium dichromate K2Cr2O7 formula पता होना चाहिए Kmno4 is potassium permanganate and K2Cr2O7 is potassium dichromate बात समझ में आई तो these are called oxidizing agents oxidizing agent क्या होता है ऐसे agents जो oxygen add करते हैं किसी compound में उनको oxidizing agent का नाम दिया जाता है तो यह reaction बहुत important है question में पूछता है कि ethanol को ethnoc acid में कैसे convert किया जा सकता है तो oxidation कित्रू convert किया जा सकता है अब हम आते हैं addition reaction में that is the third chemical property of carbon compounds addition reaction क्या होता है बच्चों यह जो unsaturated hydrocarbons होते हैं जब वो nickel और hydrogen की presence में आप nickel what is nickel nickel acts as a catalyst बच्चे catalyst क्या होता है catalysts are दो substances जो कि chemical reaction में use किये जाते हैं जाकि उस chemical reaction की speed यहां तो बढ़ जा यहां तो घट जाए तो बढ़ाने के लिए अलग catalysts होते हैं घटाने के लिए अलग catalysts होते हैं बात समझ में आई तो अब addition reaction में कौन से catalysts का यूज किया जाता है यहां तो आप nickel use कर लो यहां तो एक और catalyst होता है जिसको कहते है पलेडियम आप पलेडियम भी यूज कर सकतो तो यह दोनों आपको पता होने चाहिए तो यह addition reaction से क्या होता है एक unsaturated hydrocarbon saturated में convert हो जाता है अब unsaturated का मतलब क्या है यहां तो double bond हो यहां तो triple bond हो वो किसमें convert हो जाएगा single bond में तो जैसे कि अब यहां पर इनो ने एक्जामपल लिया है हमारे पास एक unsaturated hydrocarbon है जब इसको nickel as a catalyst is used and hydrogen gas की presence में इसको treat किया जाता है तो वो क्या बन जाता है एक saturated hydrocarbon में convert हो जाता है तो unsaturated से saturated अगर बनाना है तो यह best reaction है reaction का नाम क्या है addition reaction और यह reaction का application क्या है यह बहुत ज़रूरी है it is used in the hydrogenation of vegetable oils hydrogenation of vegetable oils अब यह क्या है इसका basically मतलब ही है vegetable oils जो कि unsaturated compounds contain करते हैं वो किसमें convert हो जाते है animal fats में animal fats के अंदर saturated carbon change होते है ठीक है that is why अब ध्यान से देखो animal fats ना जिनके अंदर saturated fatty acids होते है they are said to be harmful for health ठीक है लेकिन यह जो oils होते हैं जिनके अंदर unsaturated fatty acids होते हैं यह okay होते हैं इसे लिए they should be chosen for cooking लेकिन अगर हम animal fats लें तो obviously they are harmful for health why because इसके अंदर saturated fatty acids होते हैं जो कि it's not good for health लेकिन अगर हम vegetable oil की बात करें तो उसके अंदर unsaturated fatty acids होते हैं and that should be chosen for cooking तो यह जनरल आपको पता होना चाहिए लेकिन most important है कि hydrogenation of vegetable oil अब इसका hydrogenation एक और इसलिए भी नाम दिया गया है क्योंकि आप H2 को भी आड करो ने इसलिए hydrogenation of vegetable oil vegetable oil क्योंकि unsaturated है वो किसमें करोट हो जागा animal fat में जो की saturated होता है बात समझ में अब हम आते हैं substitution reaction substitution reaction होता है in the presence of sunlight क्या किया जाता है chlorine को add किया जाता है hydrocarbon में और यह काफी तेज reaction होता है अब chlorine क्या करता है आपको पता hydrocarbon में carbon होते हैं hydrogen होते हैं hydrogen atoms को एक एक करके replace करता रहता है यह को substitute करता रहता है chlorine का atom और इसलिए इसको कहते हैं substitution reaction क्योंकि एक atom किसी और atom की जगह ले रहा है उसकी जगह substitute कर रहा है जैसे कि इस case में chlorine hydrogen की जगा ले रहा है, chlorine H को यानि hydrogen को substitute कर रहा है, इसलिए इसको substitution reaction का नाम दिया गया है, क्या बात समझ में आती है, इसका reaction भी आपको पताओना चाहिए, CH4 में आप Cl2 डालोगे तो क्या बनेगा, CH3Cl, ठीक है, and साथ में हमारे पास HClb है, chloromethane, methane में आप chlorine डालोगे तो क्या बनेगा, CH3Cl, chloromethane, और साथ में आपके पास HClb है, so in the presence of sunlight only it happens, okay, now with this I stop it here and I'll cover the next portion in the next video so that videos अदा लंबी ना हो जाए, so I'll meet you then, take care and all the very best, please make good notes.